Hello guys, welcome back to my channel drama series part one तक की स्टोरी आपको पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ, जिसका लिंक आपको मेरे वीडियो सेक्शन में मिल जाएगा। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि
आगे प्रेम रावी से मिलता है तो रावी प्रेम को देखकर बहुत ही खुश होती है। तो प्रेम रावी से अपनी माँ और अपनी बहन की तरफ से माफी मांगता है तो रावी कहती है इसमें आपकी कोई गलती नहीं है, तो आप क्यों माफी मांग रहे हैं? आप हमेशा ही ऐसा करते हैं, गलती उन लोगों की रहती है लेकिन आप उन लोगों की तरफ से माफी मांगते हैं, प्लीज ऐसा मत कीजिए, आपने कोई भी गलती नहीं की है, आपने हमेशा मुझे अच्छे से ट्रीट किया है और अपनी बहन माना है। तो प्रेम कहता है मैंने बहुत कोशिश की कि वो लोग सुधर जाएं, पर वो लोग अपनी साजिशों और चालबाजी से बाज ही नहीं आते, जिस वजह से तुम्हें और तुम्हारी माँ को हमेशा तकलीफ होती है और मैं माफी मांगने के अलावा कुछ कर भी तो नहीं सकता। तुम लोगों ने हमारे लिए कितना कुछ किया, अगर अंकल ने मेरी पढ़ाई का खर्चा नहीं उठाया होता तो आज मैं डॉक्टर नहीं बन पाता। तो रावी कहती है भाई प्लीज ये सब कहना बंद कीजिए, हमने आप पर कोई भी एहसान नहीं किया है, हम एक परिवार हैं और आप मेरे अच्छे भाई, इसलिए आप मुझसे माफी मांगना बंद कीजिए। दूसरी तरफ थाना अपनी बेटी तवान को समझाता है कि उसने देविका आंटी के साथ ऐसा क्यों किया, देविका आंटी तो उसे कितना प्यार करती है और वो साल में एक बार ही तो उससे मिलने आती है। तो तवान कहती है मुझे देविका आंटी बिल्कुल भी पसंद नहीं है, वो मुझे बहुत ही अजीब तरह से देखती है और मुझे टाइटली हग भी किया, जिस वजह से मैं वहाँ से चली आई। तो थाना अपनी बेटी को समझाता है कि जैसा वो देविका आंटी के बारे में सोच रही है, देविका आंटी वह नहीं है, वो उससे बहुत प्यार करती है और उसके लिए हमेशा खिलौने भी तो लाती है, इसलिए वो आइंदा से देविका आंटी के साथ इस तरह बिहेव ना करे। अगर देविका आंटी तुमसे प्यार करती है तो तुम्हें भी देविका आंटी से प्यार करना चाहिए ना। तो तवान कहती है ठीक है पापा, मैं आइंदा से ख्याल रखूंगी। आगे थाना को पता चलता है कि देविका वापस इसलिए आई है क्योंकि आज प्राचीन की डेथ एनिवर्सरी है और वो उसे श्रद्धांजलि दे सके। तो थाना जैसे ये बात सुनता है तो वो अपनी बहन पर गुस्सा करता है और कहता है कब तक तुम पास्ट को लेकर जीती रहोगी, मैंने तुम्हें यूएस भेजा ताकि तुम अपने आप को संभाल सको, लेकिन तुम अभी तक पास्ट में ही अटकी हुई हो। तो देविका कहती है मैंने बहुत कोशिश की कि मैं प्राचीन को भूल जाऊं, पर मैं प्राचीन को नहीं भूल पा रही भाई, और खासकर मैं उस औरत को नहीं भूल पा रही जिसकी वजह से मेरी सारी खुशियों को आग लग गई। उस औरत की वजह से मैं अपनी बेटी को अपना नहीं सकती, उसे अपना नाम नहीं दे सकती और मेरी बेटी को बिना बाप के जीना पड़ रहा है, और ये सब उस औरत की वजह से हुआ है जो मेरी खुशियों को खा गई। मैं उस औरत को कभी भी माफ नहीं करूंगी। कि तभी एक पास्ट की स्टोरी दिखाई जाती है जब प्राचीन की मौत हुई थी तो देविका पूरी तरह डिप्रेशन में चली गई थी और उसे तभी पता चला था कि वो प्रेग्नेंट है। तो देविका ये बात जानकर पूरी तरह शॉक्ड हो गई थी क्योंकि वो बिना शादी के ही माँ बन गई थी। अगर ये बात बाहर चली जाती उसके पापा की इज्जत मिट्टी में मिल जाती और उसके पापा कभी भी उसे माफ नहीं करते। तो देविका यही सब बात सोच सोच कर बहुत ही पैनिक करने लगती है। तो उसका भाई उसे समझाता है तुम इन सब की टेंशन मत लो, मैं सब संभाल लूंगा, तुम्हारे इस बच्चे को मैं अपना नाम दूंगा और तुम्हारी इज्जत पर आंच भी आने नहीं दूंगा, बस तुम्हें यूएस जाना होगा और वहीं पर तुम्हें इस बच्चे को जन्म देना होगा। उसके बाद मैं इस बच्चे का बाप बनकर इसकी पूरी जिम्मेदारी संभालूंगा और किसी को इस बारे में कुछ भी पता नहीं चलेगा, लेकिन तुम्हें मुझसे एक प्रॉमिस करना होगा कि तुम अपने आप को संभालोगी और स्ट्रॉन्ग बनकर रहोगी। और यहाँ पर हमें फाइनली पता चलता है कि तावान थाना की नहीं बल्कि देविका और प्राचीन की बेटी है। आगे थाना रावी से मिलने के लिए नए नए बहाने ढूंढते रहता है क्योंकि उसे रावी से प्यार हो गया होता है और वो अपनी बेटी को जरिया बनाकर रावी से मिलने के लिए जाता है और उसे कंफर्टेबल महसूस कराने की कोशिश करता है। तो रावी कहती है थैंक यू सो मच मेरा साथ देने के लिए, लेकिन अब मैं ठीक हूँ। तो थाना कहता है अगर तुम्हें कभी भी अच्छा फील ना हो और किसी से बात करने का मन हो तो तुम मुझे मैसेज कर सकती हो, मैं हमेशा तुम्हारे साथ खड़ा रहूंगा। तो रावी को ये सुनकर बहुत ही अच्छा लगता है। आगे प्रेम रावी को कहता है तुम कल शादी में मत आना, मुझे पता है तुम्हें ये सब देखा नहीं जाएगा और मैं नहीं चाहता कि तुम्हें किसी प्रकार का कोई भी दर्द हो। तो रावी कहती है मुझे दर्द तो जरूर होगा लेकिन मैं उस शादी में जरूर जाऊंगी। इधर थाना को भी रावी की फिक्र होती है तो वो उससे पूछता है क्या तुम शादी में जाओगी? तो रावी कहती है पता नहीं। तो थाना कहता है अगर मेरी मानो तो तुम उस शादी में मत जाओ। तो रावी कहती है लेकिन ऐसा क्यों, मैंने कुछ भी गलत नहीं किया है तो मैं क्यों ना जाऊं? तो थाना कहता है अगर तुम उस शादी में जाने का सोच रही हो तो मुझे भी अपने साथ लेकर जाना ताकि मैं तुम्हें कंपनी दे सकूं। अगले सुबह थाना के घर पर रावी, प्रिंग और येमान की बातें चल रही होती कि येमान और रावी एक दूसरे से कितना प्यार करते थे, तो फिर ऐसा क्या हो गया जो येमान की शादी प्रिंग से होती है? तो थाना के पापा कहते हैं मैंने तो पहले ही कहा लोग आजकल डेटिंग करते हैं पर उन लोगों की शादी नहीं होती और ये हमारे लिए अच्छा मौका है, इसलिए थाना रावी को पटाने की कोशिश करो क्योंकि मुझे भी पता है कि तुम्हें भी रावी पसंद है, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि रावी इस खानदान की बहू बने। तो थाना कहता है ठीक है पापा। इधर देविका जब रावी के बैकग्राउंड के बारे में जानती है तो उसे पता चलता है कि ये लड़की तो वही है जिसने उसकी लाइफ बर्बाद की है। तो देविका रावी का नाम सुनते ही पूरी तरह पैनिक करने लगती है। आगे थाना देविका से पूछता है कि वो इस तरह बिहेव क्यों कर रही है, तो देविका उसे बताती है कि ये वही लड़की है जिसने उसकी खुशियों को आग लगाई है और तुम उसी लड़की से प्यार करने लगे हो। तो थाना जैसे ये बात सुनता है वो तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है। आगे ये मान और प्रिंक के शादी का दिन आ जाता है और वो दोनों अपनी शादी की रस्में कर रहे होते हैं। तो ये मान बेचारा मुंह लटकाए हुए बैठा हुआ होता है और सारे लोग उसे बधाइयाँ देते हैं और आशीर्वाद देते हैं कि तभी वहाँ पर रावी की एंट्री होती है। तो प्रिंक जैसे ही रावी को देखती है वो तो गुस्से से पागल ही हो जाती है। आगे रावी उन दोनों को आशीर्वाद देने के लिए जाती है और रावी यमान को कहती है मैं तुम्हारी खुशियों की कामना करूंगी और वो प्रिंक को भी कहती है तुम्हें क्या लगता है तुम मेरी खुशियों को छीन कर खुश रह पाओगी, जो मेरा है मैं उसे वापस लेकर रहूंगी। और रावी ये कहकर वहां से चली जाती। तो प्रिंक को भी गुस्सा आ जाता है और वो अपनी सारी रस्मों को छोड़कर रावी के पीछे जाती है और उस पर भड़कने लगती है, लेकिन तभी वहां पर पाकजा आ जाती है और मामले को संभाल लेती है। इधर थाना भी अपनी दोनों बहन के साथ उस शादी में आता है तो देविका का सामना रावी से हो जाता है। तो देविका जैसे ही रावी को देखती है वो तो फिर से पैनिक करने लगती है, तो उसका भाई उसे संभालता है। तो देविका अपने भाई को कहती है यही वो लड़की है जिसने मेरी पूरी लाइफ बर्बाद कर दी। इधर दालिन के हीरो की एंट्री होती है तो मान ये मान का छोटा भाई होता है। तो ये दोनों पहली बार जब एक दूसरे से मिलते हैं तो इन दोनों के बीच फोटो को लेकर लड़ाई हो जाती है। दालिन मान को उसका खींचा हुआ फोटो दिखाने को कहती है पर मान दिखाने से मना कर दी, जिस वजह से इन दोनों में बहस हो जाती है।
इधर जलाने के लिए कहती है, तुम्हारी बेटी की खुशियों को आग लग गई है, तुम्हारी बेटी का होने वाला पति अब मेरी बेटी का पति हो गया है।
अपनी सौतन को तुम्हारी तो
रावी की मॉम जैसे ये सुनती है उनका तो दिल ही टूट जाता है।
इधर रावी उदास खड़ी हुई होती है कि तभी वहाँ पर थाना आता है तो रावी कहती है अच्छा हुआ तुम आ गए, इस पार्टी में कोई भी मुझसे बात नहीं कर रहा, उन्हें लगता है मैं ही बुरी हूँ, अच्छा हुआ तुम यहाँ पर आ गए, कम से कम तुम मुझे कंपनी तो दोगे। कि तभी रावी को उसकी मॉम का कॉल आता है और उसकी मॉम रोते हुए रावी को कहती है तुमने मुझे ये बात क्यों नहीं बताई कि तुम्हारा और यमान का ब्रेकअप हो गया और यमान प्रिंक से शादी कर रहा है। उस माँ बेटी ने मिलकर मेरी बेटी की भी लाइफ बर्बाद कर दी, जिस तरह उन लोगों ने मेरी की थी मैंने तो बर्दाश्त कर लिया, लेकिन उसने जो तुम्हारे साथ किया है मैं उसे कभी भी माफ़ नहीं करूंगी। तो रावी अपनी माँ को समझाती है और कहती है माँ आप टेंशन मत लो, मैं ठीक हूँ। आगे ये मान रावी के पास जाता है और कहता है प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, ये सब प्रिंक और उसकी माँ की साजिश है, उसने जानबूझकर मुझे इस मामले में फंसाया है ताकि हम दोनों का ब्रेकअप हो जाए, प्लीज़ मेरी बात पर भरोसा करो, मैं जल्दी उसे डाइवोर्स देकर तुम्हारे पास आऊँगा और फिर हम दोनों शादी कर लेंगे। तो रावी भी उन माँ बेटी से बदला लेने के लिए ये माँ से प्यार से बात करती है और कहती है अगर तुम सच में प्रिंक से डाइवोर्स लेना चाहते हो तो फिर उसे डाइवोर्स दो, उसके बाद मेरे पास वापस आना, मैं तब तक तुम्हारा इंतजार करूंगी। तो ये मान के सुनकर खुश हो जाता है और वो रावी को गले लगा लेता है कि तभी वहाँ पर थाना और देविका आ जाते हैं। तो देविका कहती है देखा ये एक नंबर की कमीनी औरत है, अपने ही बहन के पति के साथ इश्क लड़ा रही है, इसे लोगों की फीलिंग्स को कुचलने में बड़ा ही मजा आता है। तो थाना भी ये सब देखकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है क्योंकि थाना के दिल में कसम कस रहती है कि उसकी बहन जो रावी के खिलाफ कह रही है क्या वही सच है, रावी सच में घर तोड़ने वाली लड़की है। आगे देविका अपने भाई थाना से प्रॉमिस लेती है कि अगर तुम्हें कभी भी फ्यूचर में मौका मिला तो तुम रावी से बदला लोगे और उसे भी वही दुख दर्द दोगे जिस दर्द से तुम्हारी बहन गुजर रही है, उसे भी तुम उतना ही चोट पहुंचाओगे जिसे वो जिंदगी भर ना भूल पाए। तो थाना को भी लगता है कि रावी उसी टाइप की लड़की है जैसा उसकी बहन बता रही है। तो थाना अपनी बहन से प्रॉमिस कर देता है और कहता है मैं उस लड़की को इतना दुख दर्द पहुंचाऊंगा जिसे वो पूरी जिंदगी नहीं भूल पाएगी, मैं उससे तुम्हारा बदला लेकर रहूंगा। दूसरी तरफ ये मान नशे की हालत में घर आता है और वो रावी रावी चिल्लाता है। तो प्रिंक पूरी कोशिश करती है कि वो ये मान के रावी का भूत उतार सके और वो उसके साथ रंग ललिया मनाने लगती है, पर ये मान पर उसके इस प्यार का भी कोई असर नहीं होता। वो दोनों रात में रंग रलिया तो मना लेते हैं, लेकिन अगली सुबह ये मान प्रिंक को मुंह भी नहीं लगाता। तो प्रिंक कहती है आज मेरा इस घर में पहला दिन है और तुम अपनी वाइफ को इस तरह अकेले छोड़कर काम पर जा रहे हो, ये क्या बात हुई, और वैसे भी हम लोग हनीमून पर कब जा रहे हैं। तो ये मान कहता है मैंने तुमसे शादी करके तुम पर बहुत बड़ा एहसान किया है, इसके आगे मुझसे कोई उम्मीद मत रखना। और ये मान उसे चार बातें सुनाकर वहां से चला जाता है। तो प्रिंक गुस्से से घर जाती है और अपना दुखड़ा अपनी माँ को सुनाती है। तो उसकी माँ कहती है थोड़ा सब्र करो, धीरे धीरे तुम भी ये मान के दिल में जगह बना लोगी।
दूसरी दूसरी तरफ थाना घर छोड़कर जाने लगता है तो उसकी मॉम कहती है बेटा तुम अभी अभी तो आए हो, इतनी जल्दी जा रहे हो।
तो प्रेम कहता है मेरा जो काम था मैंने वो कर लिया है,
अब मैं वापस जा रहा हूँ अपनी पढ़ाई करने के लिए और मुझे इस आलीशान घर में बिल्कुल भी नहीं रहना जहाँ पर सिर्फ साजिश होती है लोगों को चोट पहुँचाने की। और प्रेम ये कहकर वहाँ से चला जाता है। दूसरी तरफ देविका भी अपने घर वालों से विदा लेकर यूएस जा रही होती है, लेकिन जाने से पहले वो अपने भाई को कहती है, तुम्हें अपना प्रॉमिस याद है ना, तुम्हें उस लड़की को चैन से जीने नहीं देना है। और देविका ये कहकर वहाँ से चली जाती है।
तब थाना के पापा रावी के पापा के साथ एक डील करने की कोशिश करते हैं ताकि वो उस डील के साथ अपनी कंपनी को और बड़ा बना सके। और इधर ये मान के पापा भी रावी के पापा के सामने एक प्रपोजल रखते हैं। तो रावी के पापा कंफ्यूज्ड हो जाते हैं कि आखिरकार वो डील साइन करे तो करे किसके साथ। तो रावी के पापा कहते हैं ये सब रावी हैंडल करेगी और रावी ही डिसाइड करेगी कि वो किसके साथ काम करना चाहती है। आगे थाना अपने पापा से पूछता है, पापा आप क्या श्योर हैं कि रावी के पापा हमारे साथ ही कॉन्ट्रैक्ट साइन करेंगे? तो थाना के पापा कहते हैं, मैंने रावी के पापा के सामने ऐसा ऑफर रखा है, वो मना कर ही नहीं सकते। आगे वो लोग उन लोगों के साथ काम करने के लिए तैयार हो जाते हैं और वो लोग एक मीटिंग बिठाते हैं जहाँ पर वो लोग अपने प्रोजेक्ट को लेकर डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर थाना रावी की तरफ जरा सा भी नहीं देखता, बस वो अपने काम पर ही फोकस करता है। तो रावी को ये सब बहुत ही अजीब लगता है और उसे बुरा भी लगता है कि थाना उससे बात ही नहीं कर रहा, बस बिजनेस की ही बात कर रहा है। आगे वो लोग इसी प्रोजेक्ट के सिलसिले में बाहर जा रहे होते हैं ज़मीन देखने के लिए। तो थाना रावी को कॉल करता है और कहता है, मैं तुम्हारे घर आ रहा हूँ तुम्हें पिकअप करने के लिए, वैसे भी हम दोनों को एक ही जगह जाना है तो क्यों ना हम दोनों साथ में चले। तो रावी कहती है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, मैं अकेली भी आ सकती हूँ। तो थाना कहता है, अगर तुमने मेरा ऑर्डर नहीं माना तो मैं ये प्रोजेक्ट अभी भी कैंसिल कर सकता हूँ। तो बेचारी रावी को मजबूरन थाना की बात माननी पड़ती है। आगे थाना रावी को लेने के लिए आता है तो थाना एक मौका भी नहीं छोड़ता रावी के साथ फ्लर्ट करने का और उसके करीब जाने का। तो, तो जब भी रावी के करीब जाता है तो रावी का दिल जोर जोर से धड़कने लगता है और वो अपनी फीलिंग्स पर कंट्रोल नहीं कर पाती। आगे वो लोग साइट देखने के लिए जाते हैं तो थाना रावी की यहाँ पर केयर करता है तो रावी को बहुत ही अच्छा लगता है। इधर प्रिंग गुस्से से अपने मायके में बैठी हुई होती है तो उसकी मॉम कहती है, तुम अपने ससुराल जाओ और अपने पति का घर संभालो। तो प्रिंग कहती है, जब तक ये मान मुझसे माफ़ी मांगने नहीं आएगा मैं तब तक ससुराल नहीं जाऊंगी। तो पाकजा अपनी बेटी के लिए ये मान को कॉल करती है और कहती है, मेरी बेटी को यहाँ से लेकर जाओ, इसके बदले मैं तुम्हें एक ऐसी इन्फॉर्मेशन दूंगी जिसे जानकर तुम खुश हो जाओगे। और पाकजा ये मान को बता देती है कि रावी के पापा और थाना के पापा एक दूसरे के साथ एक डील साइन कर रहे हैं और उस डील के बारे में किसी को भी कुछ नहीं पता। तो ये मान ये सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है और अपने पापा को बताता है। तो उसके पापा कहते हैं, वो दोनों हमारे ही नाक के नीचे एक दूसरे के साथ हाथ मिला रहे हैं, मैं ऐसा होने नहीं दूंगा। ये मान तुम्हें किसी भी कीमत पर इस प्रोजेक्ट के बारे में पता लगाना होगा कि आखिरकार वो दोनों किस प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं। तो ये मान कहता है ठीक है। आगे ये मान प्रिंग को लेने के लिए उसके घर जाता है और उसे लेकर अपने घर वापस आ जाता है और उसके बाद वो इस प्रोजेक्ट का पता लगाने के लिए रावी के पास जाता है। तो रावी कहती है, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, मैंने तुम्हें पहले ही कहा था जब तक तुम प्रिंग से अपना रिश्ता खत्म नहीं कर देते तब तक हम दोनों के बीच ऐसा वैसा कुछ भी नहीं हो सकता। तो ये मान कहता है, मैं तुमसे दूर नहीं रह सकता, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। तो रावी कहती है, मैंने तुमसे वादा किया है ना कि जैसे ही तुम प्रिंग से अपना रिश्ता खत्म कर लोगे तो मैं तुम्हारी लाइफ में दोबारा वापस आ जाऊंगी।
तो ये मान ये बात सुनकर बहुत ही खुश हो जाता है। आगे रावी प्रिंक को चिढ़ाने के लिए ये मान के साथ चिपक चिपक कर फोटो क्लिक करवाती है और उसे पोस्ट भी कर देती है। इधर थाना जब उन दोनों को एक साथ देखता है तो उसे बहुत ही गुस्सा आता है और उसे बहुत जलन भी होती है। इधर प्रिंक जब उन दोनों को एक साथ देखती है उसका गुस्सा तो सातवें आसमान पर ही पहुंच जाता है।
इधर ये मान धोखे से उस प्रोजेक्ट की इन्फॉर्मेशन निकालने की कोशिश करता है तो उसे उस प्रोजेक्ट के बारे में कुछ पता चलता है जिसे जानकर वो पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है। दूसरी तरफ प्रिंक गुस्से से यमान को वापस लेने के लिए जा रही होती है कि तभी रास्ते में उसका एक्सीडेंट हो जाता है, लेकिन सही टाइम पर बंटी आ जाता है और वो प्रिंक को हॉस्पिटल लेकर जाता है।